हेलो दोस्तों मैं हूँ राज यादा और एक बर फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है स्मार्ट सीजी अपडेट में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग सीजी पीएसी का जो फर्स्ट पेपर है ठीक है फर्स्ट पेपर का सेकेंड पार्ट करने वाले हैं जो सेकेंड पार्ट कोस्टन नमर फिप्टी वन से लेकर के हंड्रेट तक होता है वो हम लोग यहाँ पर सॉल्व करेंगे और उसका एंसर मैं बताते चलूंगा आप लोग अपना जहें करेक्शन कर सकते हैं एक चीज़ मैं बतातू यह पूरी तरह से संभावित एंसर होने वाले हैं तो आप लोग जो है इसका ख्याल रखेंगे तो चली दोस्तों आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं चैनल को जल्दी से आप लोग सब्सक्राइब कर लीजेगा इस तरह के और वीडियो आप आप आगे मिलते रहेंगे बगल वाले बेल आइकन को प्रेस करके आल पर सेट कर देजेगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोट करूं तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए चली जल्दी से स्टार्ट करते हैं फटाफट यह जो है वीडियो रहने वाला है जल्दी के अडूओं के बिच दूरी बढ़ेगी तो यहां चार स्टेटमेंट दिये हुए हैं और पूचा जा रहा है कौन सा यहां पर चार ओप्शन में से कौन सा सही है तो क्वेस्चन नमबर 51 का जो राइट एंसर होगा वो आपका हो जाएगा आप्शन नमबर D यहां पर राइ तो यहां पर राइट एंसर हो जाएगा आगे बढ़ते हैं देखते हैं नेक्स्ट क्वेस्चन नमबर 53 ग्लूकोस के विखंडन के संदर्प में कौन सा सही कथन है ठीक है सही कथन है पूचा जाले तो इसका जो राइट एंसर होगा वो आप्शन नमबर C हो जाएगा दो औ और तीन यह जो है सही कतन होंगे आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेस्चन यहां पर है क्वेस्चन नमबर 54 पुदे गिरी और खांड गिरी गूफाओं के संदर्प में कौन से सही है ठीक है तो इसका जो राइट एंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नमब इसके पदक पर इंद्र वज्र की चार प्रतीकृति अंकित होती है यह ऑप्शन नमबर भी यहां पर राइट एंसर यहां पर हो जाएगा आगे बढ़ जाते हैं देखते हैं क्वेस्चन नमबर 57 निम ने कराई कलाओं को उनके उनके संबंधित राज इससे सुमेलित करना ह तो यहां पर जो राइट एंसर होगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नमबर डी यहां पर राइट एंसर हो जाएगा ठीक है आप लोग मिला लेजेगा ऑप्शन नमबर डी यहां पर राइट एंसर होगा आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं क्वेस्चन नमबर 58 निम व्यक्तियों को उनके छेदर की सांद सुमेलित करना है उन्हें जो है पदमिसरी 2021 पुरुषकार प्रदान किया गया है वहाँ से ये question आये हुँ है पदमिसरी से ठीक है बिल्कुल latest इसका जो right answer होगा वो आपका हो जाएगा option number B option number B यहाँ मिलाली जेगा right answer हो जाएगा आगे बड़ जाते है question number 59 question number 59 उचीत और लापकारी मुल्य निम्ने में से किस वसल से संबंधित है यह पूछा जा रहे हैं यहाँ पर किस वसल से संबंधित है तो यहाँ पर जो right answer होगा वो आपका हो जाएगा गन्ना गन्ना से संबंधित है थोक मुल्य सुचकांग WPI की गन्ना में विनिर्माद उत्पाद का महतोर प्रतिशत में कितना होगा तो यहाँ पर जो right answer होगा वो आपका हो जाएगा option number B हो जाएगा 64.2 तीन प्रतिशत यहाँ right answer हो जाएगा आगे बड़ते हैं question number 61 अंतरास्टी मुद्रकोस IMF ठीक है International Monetary Fund में जो है भारत का विशेश आहराण अधिकार प्रतिशत यह वोड का प्रतिशत क्रमशा कितना होगा तो यहाँ पर जो right answer होगा वो आपका हो जाएगा option number A 2.7 प्रतिशत और 2.6 प्रतिशत यह जो right answer हो जाएगा आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं next question यहाँ पर question number 62 आर्थिक सर्वेक्षनर 2020-21 के नुसार निमन राजे को दुख दुथ पादम के अधार पर घरते करम में सजाए घरते करम में सजाना है तो यहाँ पर जो right answer होगा वो आपका हो जाएगा तो इस question को अभी के लिए हम लोग skip करते हैं और बढ़ जाते हैं आगे next question देखते हैं यहाँ पर question number 62, 63 और 64 को हम लोग skip करते हैं अभी इसका answer में आपको आगे आने वाले वीडियों बता दूँगा और यहाँ पर आ जाते हैं question number 65 में question number 65 यहाँ पर पूछा जा रहा है निमन कतनों को पढ़कर सही विकल्प का चुनाव कीजिए तो यह दो कतन दिये हुए हैं कतन को अगर आप लोग पढ़ेंगे ठीक है तो सही विकल्प इन में से चुनना जो है पूछा जा रहा है तो यहाँ पर जो राइट एंसर होगा वह जाएगा आपका कतन एक एवं कतन दो दोनों असरत्ते हैं तो option number B यहाँ पर राइट एंसर हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ जाते हैं question number 66 दिये गए यूगों के जो है सही काल करम को चूने हैं जो सबसे पुराना है वो सबसे पहले आएगा ठीक है कौन सा यूग सबसे पुराना है वो पहले आएगा तो यहाँ पर जो राइट एंसर होगा वह आपका हो जाएगा option number B यहाँ पर राइट एंसर हो जाएगा ठीक है योसीन, मायोसीन, प्लायोसीन, प्लास्टोसीन और होलोसीन, यह यहाँ पर सही करम होगा, आगे बढ़ जाते हैं, question number 67, question number 67, निम्न भुगर्भीक विरासत इस्थल को उनके इस्थल से जो है, सही मिलान करना है, ठीक है, तो इसका जो right answer होगा, वो आपका हो जाएगा, option number C, य question number 68, question number 68, निम्न कतनों के अधार पर विकल्प का चुनाव करना है, plate विवर्तनी की का सिध्धान जो है, यहाँ दिया गया, सिध्धान समुदरतल से, विस्तानर सिध्धान का पर जो है अधारित है, तो यहाँ पर दो कतन दिये गया है, पूछा जा रहा है, सही विकल्प, तो यहाँ पर जो right answer होगा, वो आपको हो जाएगा, option number D, कतन एक सत्य है, और कतन एक असत्य है, और कतन दो यहाँ पर सत्य है, आगे बढ़ जाते है, question number 69, निम्लिखित हीम नदी को उनकी लंबाई की घरते करम में सजाना है, ठीक है, निम्लिखित हीम नदी है, उसकी लंब तो यहाँ पर जो right answer होगा, वो आपको हो जाएगा, option number D, यहाँ पर right answer हो जाएगा, आगे बढ़ जाते हैं, और देखते है, question number next, यहाँ पर question number 70, इसको अभी के लिए skip करते हैं हम लोग, आगे बढ़ जाते हैं, next question, question number 71, question number 71 है, UN FCC, जो है COP26, अधिवेशन में भारत दोरा की गई प्रतिबद्धाता कि संदर्ब में क्या सही नहीं है, क्या सही नहीं है, तो यहाँ पर जो right answer होगा, वो आपको हो जाएगा, option number B, भारत 2030 तक अपनी उर्जा ज़र्वतों को 60% पूर्ती अक्षय उर्जा में करेगा, आगे बढ़ते हैं, next है, निमने में से कौन सा सह है या है, कौन सा सही है, यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो इसका जो right answer होगा, वो आपको हो जाएगा, option number 1, 2, 3, यह तीनों सही हो जाएंगे, ठीक है, तीनों statement यहाँ पर सही होंगे, आगे बढ़ते हैं, और देखते हैं, next question, भारत और पूर्टगाल की सरकार ने भारत मे राष्टे समुद्री विरासत परिसर विक्सित करने के लिए समझा होता गयापन पर हस्ताक्षर किया है, इसे कहाँ विक्सित किया जाएगा, तो इसे कहाँ विक्सित किया जाएगा, तो इसे दोस्तों विक्सित किया जाएगा, लोथल गुजरात में, option number D, यहाँ पर right answer हो यहां पर सही नहीं होगा आगे बढ़ते हैं निम्न कतनों को पढ़कर सही विकल्प चुनिए सही विकल्प चुनना है निम्न कतनों को पढ़कर गे यहां जो राइट एंसर होगा वह आपको हो जाएगा एक और तीन यहां पर सही विकल्प है एक और तीन बाकी दो और चार य दर्ब में संबन्द में निम्न कत्नों को पड़कर सही विकल्ब चुने तो यहां पर जो इसका राइट एंसर होना चाहिए वो आपका होना चाहिए औप्शन नमबर B यहां पर दो और तीन इसका right answer होना चाहिए option number B आगे बढ़ जाते है question number 77 भारतिय परिशाद अधिनियम 1892 के संबंद में निम्न कत्तों को पड़कर सही विकल्प चुनिए तो इसका जो right answer होगा वो आपका हो जाएगा option number C एक और 3 यहाँ पर सही यहाँ पर statement हो जाएंगे आगे बढ़ जाते हैं question number next 78 वित आयोग के संबंद में संदर में कौन से सही है या है तो इसका जो right answer होगा वो आपका हो जाएगा option number D केवल 1 ठीक है केवल 1 यहाँ पर सही है बाकी के 2-3-4 यहाँ पर गलत होंगे आगे बढ़ जाते हैं निम्न में से कौन सा मेल सही नहीं है फिर से नहीं है पूछा जा रहा है तो यहाँ पर जो right answer होगा वो आपका हो जाएगा option number C North Frontier Railway प्रयाग राज आगे बढ़ जाते हैं next है यहाँ पर Olympics 2020 के संबंद में कौन सा सही है तो यहाँ जो right answer होगा इस question को हम लोग जो है skip करते हैं इसको next video में मैं आपको बता दूँगा आगे बढ़ जाते हैं नेक्स है निम्न टेनिस टूनामेंट को उनके प्रारा महने के words काल करंबद में सजाए जो सबसे पहले शुरू हुआ वो सबसे पहले आएगा जो सबसे पहले शुरू हुआ वो पहले आएगा टेनिस टूनामेंट में तो इसका जो right answer होगा वो हो जाएगा आपका option number C वी मर्डल पहले हुआ उसके बाद US स्टार्ट हुआ उपन, US उपन, फिर फ्रेंच उपन उसके बाद Australian उपन आगे बढ़ जाते हैं question number next question number 82 GNU operating system के संबंद में क्या सही नहीं है ठीक है नहीं है पूचा जा रहा है GNU तो इसका जो right answer होगा वो आपका हो जाएगा या Unix के साथ compatible नहीं है ये इसका right answer हो जाएगा आगे बढ़ते हैं question number 83 question number 83 में यहाँ पूचा जा रहा है distributed denial of service DDOS attack क्या है DDOS attack क्या है तो इसका right answer होगा यहाँ पर option number B एक cyber attack है ठीक है DDOS क्या है cyber attack है next यहाँ पर NAV IC NAV IC का full firm क्या है तो इसका right answer होगा यहाँ पर navigation with Indian constellation ठीक है यहाँ पर right answer हो जाएगा आगे बढ़ जाते हैं देखते हैं next question आवरिती module FM आवरिती module frequency module जो है radio wax के बारे में क्या सही नहीं है ठीक है फिर से नहीं है पूचा जा रहा है इसका right answer होगा वो हो जाएगा आवरिती modulation के आवरिती range आया मोडिलेशन AM से कम होती है चलिए next question है question number 86 चंद्रयान 2 के बारे में पूचा दा रहा है अभियान से संबंद में क्या सही नहीं है चंद्रयान 2 के संबंद में क्या सही नहीं है यहाँ पर जो right answer आपका होगा इस अभियान में चंद्रमा के उत्तरी धुरू को innovation के लिए लक्षित किया था आगे बढ़ जाते है question number 87 वैसको को दी जाने वाली covid shield जो है vaccine के प्रतेक dose की मात्रा कितनी होती है तो इसका जो right answer होगा वो आपका हो जाएगा option number C ठीक है option number C यहाँ पर right answer हो जाएगा 0.5 ml आगे बढ़ जाते है question number 88 question number 88 है यहाँ पर विधियाग पारित करने के लिए संसत की सेंगतों बैठा के संबंद में निम्न कत्म में से कौन सा सही है कौन सा सही है यह पूछा जा रहा है तो यहाँ पर जो right answer होगा वो हो जाएगा option number D इन में से कोई नहीं कोई भी option यहाँ पर सही नहीं है कोई भी statement यहाँ पर सही नहीं है चलिए आगे बढ़ जाते हैं और देखते है question number 89 question number 89 है निम्न में से किस राजे से लोग सबग की सबसे ज़्यादा सीटे अनुसूची जन जाती के लिए अनुसूची जन जाती यानि कि ST के लिए ठीक ST के लिए कौन सा लोग सबग की सबसे ज़्यादा सीटे हैं किस राजे में तो right answer यहाँ पर हो जाएगा आपका मादेप्रोदेस option number D यहाँ पर right answer हो जाएगा आगे बढ़ते हैं नीम्नि में से कौन सी समीती लोग सबग के अधीन नहीं आती है कौन सी समीती लोग सबग के अधीन नहीं आती है तो यहाँ पर option number D यहाँ जाएगा स्वास्तय में परिवार कल्याण समदी समीती आगे बढ़ते हैं 91 question number 91 भारतिय संसदी समूझ जो है IPG के संदर में कौन से कथन सही है सही है पूछा जा रहा है तो यहाँ पर राइट एंसर इसका B होना चाहिए ठीक है राइट एंसर B होना चाहिए इसका आगे बढ़ जाते हैं इसमें थोड़ा सा डाउट है फिर भी B इसका राइट एंसर होना चाहिए आगे बढ़ जाते हैं question number 92 question number 92 है निमने केंदर सासीत प्रदेश का उनके बनने के वर्ष के साथ जो है सही मिलान करना है केंदर सासीत प्रदेश का उनके बनने की हिसाब से तो यहाँ पर जो right answer होगा वो आपका हो जाएगा option number B इसका right answer हो जाएगा आप लोग मिलान कर लिजेगा आगे बढ़ जाते हैं और next question यहाँ देखते हैं 93 ठीक है next है 93 स्वायत जीला की संदर में कौन से जो है सही है तो इस question का भी right answer हो जाएगा आपका option number B हो जाएगा एक और दो एक और दो इसके संदर में सही है स्वायत जीला की संदर में आगे बढ़ जाते हैं next है question number 94 निम्न कतनों को पढ़कर सही विकल्प चुनना है तो तीन कतन यहाँ पर दिये गए है तीनों को पढ़ लीजीगा तो यहाँ पर जो right answer होगा वो आपका हो जाएगा option number C कतन एक दो सही है किंतु कतन तीन गलत है ठीक है कतन number 3 यहाँ पर गलत हो जाएगा आगे बढ़ जाते हैं और देखते है next question question number 95 तो यहाँ पर जो आपका right answer होगा वो हो जाएगा option number A एक दो तीन सभी सही है ठीक है एक दो और तीन यहाँ पर सही हो जाएगे आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं next question यहाँ पर question number 96 question number 96 राज पुनर गठन आयोग 1903 के संदर्ब में निम्ने कत्मों पर विचार करते हुए सही विकल्प चुने 96 तो यहाँ 96 का right answer हो जाएगा option number A एक दो तीन यहाँ पर सही है ठीक है तीनों कत्यन यहाँ पर सही हो जाएगे आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं next question 97 97 यहाँ पर भारत के पूर्व मुख्य नायदिस यश्वंत विष्णू चंद्रचूर के संबंद में कौन से सही कथन है तो यहाँ पर पूर्व मुख्य नायदिस यश्वंत विष्णू चंद्रचूर के संबंद में statement दिये हुए हैं एक दो तीन आपको बताना है कौन से सही हैं तो यहां जो right answer होगा वो हो जाएगा आपका option number एक दो तीन यह तीनों यहाँ पर सही हो जाएगे देखते हैं next question यहाँ पर question number 98 सबसे कम अवधी के लिए भारत की मुख्यनायदिश कौन है सबसे कम अवधी के लिए यहाँ जो right answer होगा वो आपका हो जाएगा कमल नरायान सिंग option number D right answer हो जाएगा question number 99 सबसे क्या सही नहीं है तो इसका जो right answer होगा option number C यहाँ पर right answer हो जाएगा इस संसोधन की दारा पहली बार इस पश्ट किया गया कि राश्पती किंद्री मंत्री मंदल के सुझाओं के विफ्रित कारे नहीं कर सकता और next question last question है आज का यदि किनी कारणों से भारत की राश्पती की अनुपस्तिती में उबराश्ट पती राश्पती पत के कारेयों का न जात हो जाएगा तो इस तरह हम लोगों नहीं देखा हम लोगों ने कुन मिला करके 150 question number 50 से लेकर के 100 question तक के जो है एंसर देखे कुछ question छूट गये थे उनको बाद में फिर से किसी वीडियो में बता दूँगा अगर ये वीडियो पसंद आया होका तो लाइक जरूर कर जरूर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद